तो फाइनली हम सब ने अभी वीडियो देखा ही होगा, आप सबने देखा होगा I am married with proof. जी हाँ, हमारी जिज्जी के कागजी पति जो कि पूरे एक एक चीज़ को गिनाए हैं। हालांकि उस बंदे ने बहुत सारी ऐसी चीज़ें छोड़ दी हैं जो कि हम कम से कम पाँच सौ पैंसठ बार आपस में डिस्कस कर चुके हैं, तो वो सारी चीज़ें तो आप जानते हैं। लेकिन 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 जिज्जी की सच्चाइयाँ यहाँ जो आजकल त्रिया चरित्र झाड़ रही हैं, मुझे जाना है, मुझे सोलह श्रृंगार करके आना है, मौका पड़ेगा तो ये मैं मैरिड हूँ, मैं अपना हक लेके रहूँगी, हैं कोर्ट में आपको इंडिपेंडेंस ऐसे नहीं मिल जाएगी कि टॉफ़ी है, बड़े बड़े डायलॉग। हम्म? अब आप सबको तो पता ही है कि डायलॉग डिलीवरी हमारी जिज्जी की बहुत ही बेहतर है, इतनी बढ़िया इतनी बढ़िया कि का ही बताएं। उधर हमारे <laughs> जिज्जी के कुछ सपोर्टर्स वो भाई ऐसी ऐसी बातें लिख रहे हैं कि का बताएं। अब उनका कहना है कि पता नहीं कैसे बोलती है, एक तो हमारी दीदी का नाम लेती है बार बार और ऐसी भाषा यूज करती है गंवार कहीं की फलान ढमाक। तो भाई अगर आपको मेरी भाषा गंवार लगती तो काहे सुनने आते हो, हमारी जिज्जी की भाषा सुनो ना, वो तो बढ़िया एम ए इंग्लिश है, है ना, ओवल आउल ये सब सुनो तो बढ़िया से आपको समझ में आएगा। देखिए आपको तो हम बोलते भी नहीं है कि आप आए कि हमारी भाषा सुनो, खासकर तुम्हारी भक्ति में थोड़ा भी अगर इस प्रकार की बाधाएं आई, हमारी भाषा सुनोगी तो का पता कोनो बात तुम्हारे दिमाग में घुस जाए और तुम्हारी भक्ति में थोड़ा सा कमी आ जाए। तो कृपया करके आप इधर ना ही सुने तो ज़्यादा बेहतर है। हुँ? चलिए अब आप भक्तों की मतलब फरिश्तों की बात छोड़ देते हैं, आप मुद्दे की बात पे आते हैं। तो दीदी आज तो डेट के साथ एक एक चीज़ बताई गई, हुँ? एक एक आपका काला चिट्ठा खोल दिया गया कि किस प्रकार से उस बंदे ने कहाँ कहाँ पर कितनी बार कोशिश करी है। खैर मम्मी जी वाला तो हम सबको भी पता था कि मम्मी जी ने ये बात इन्होंने पहले भी बताई है। मम्मी जी ने कॉल किया था किस प्रकार से आना चाहती हो, दीदी ने कहा था पूछ कर बताती हूँ। और उसके बाद घर के जो बिग बॉस बिग बॉस जी हाँ नोना उर्फ जादू टोना ने जो ऐसा पाठ पढ़ाया, उसके बाद हमारी जिज्जी भाई जाने का नाम ही नहीं ली और पूछते पूछते इतने साल बीत गए। और हाँ एक चीज़ और क्लियर हो गई, आज तो ये पूरे तरीके से क्लियर है कि बंदा मूव ऑन कर चुका है। और जो आप बोल रही थी घुटन और होटल वाली रूम की कहानी, तो वो अगर मूव ऑन करा भी है, तुमसे रास्ता हटाए के दूसरे रास्ते पे गया भी है दो हज़ार चौबीस में, मार्च बताया था शायद, है ना, दो हज़ार चौबीस। सोचिए बंदा, अब चलो बीस में तो तुम्हारी शादी हुई थी, मान लेते हैं कि भाई साहब ये आपका जो जुलाई के बाद से टाइम बीता, कभी प्यार, कभी तकरार, कभी इजहार, कभी इकरार, तो जिज्जा का वो भी टाइम ना एक साल मनाते ही तुमको बीता। बंदा ने धैर्यपूर्वक मनाया, सारी चीज़ों को सुनते बर्दाश्त करते हुए कोशिश करता रहा, हम्म, लेकिन बदले में सिर्फ तुम्हारे उसको शर्तें मिली, क्योंकि आप अपने दिमाग से चल ही नहीं रही थी। और एक नई चीज़ पता चली कि भाई आपको ज़्यादा देर के लिए छोड़ा ही नहीं जाता है। कभी भी अगर बातचीत करने का मौका आता है कागजी जिज्जा के साथ, तो ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट बीस मिनट है, उसके बाद कोई ना कोई बुलावा लेने आ जाता है। का उन सबको तुम्हारे दिमाग पे भरोसा नहीं है कि कहीं भाई साहब इसको ना पंद्रह बीस मिनट से ज़्यादा छोड़ देंगे तो दूसरों की बातों में आ जाएगी, जैसे कि अपने घर वालों की टेढ़ी बातों में आ चुकी है। हम्म, हकीकत है ये बात। और पता नहीं यार ट्रू वालों को ये चीज़ क्यों नहीं समझ में आती, जो ट्रू सब्सक्राइबर हैं, मतलब टरू वाले, है ना, कि भाई जो तुम्हारे लोगों ने गलत तुमको डिसीजन बताए हैं, जो गलत राह पे चलाया है, टरू वालों जिज्जी ने अगर इसका एक परसेंट भी या पाँच परसेंट भी आपके घर में कोई ऐसी महिला करने वाली मिल गई जिज्जी जैसा, तो तुम बिलबिलाए जाओगे। हर कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता है, खासकर सेल्फ रिस्पेक्ट से। एक बार कोई बंदा है, हम्म, लड़का या फिर कोई भी इंसान ले लेते हैं, है ना, आ, खुद के लिए सुन लेगा। और अगर जिसका पार्टनर, जबकि आज Ankush ने भी ये क्लियर करा कि अगर आपका पार्टनर ही आपको कुछ तौल रहा है, गाली गलौज, लड़ाई झगड़ा, मार पीट, ये जो एक, एक मिनट के लिए बर्दाश्त कर भी लेगा, लेकिन जब बाकी के लोग इन्वॉल्व होते हैं, और यहाँ पर तो आपकी फैमिली के अलावा वैसे झुंड में आते थे ये सब। मुझे आज भी याद है दर्शकों, वो वीडियो डिलीट, डिलीट नहीं हुआ होगा, प्राइवेट होगा, क्योंकि इनके यहाँ तो माल पानी सब प्राइवेट कर दिया जाता है। का पता कब अवसर मिल जाए, और अवसर में आपदा, भाई आपदा जब आती है तो देखो कितने अवसर इन्होंने ढूंढे, पुराने कितने वीडियोज इन्होंने पब्लिक कर दिए, कैसे झुंड में आके इस बंदे को परेशान करने के लिए इसकी नकल उतारते थे, इसके शब्दों का, इंग्लिश के कुछ शब्दों का। ठीक है यार, सबको इतनी परफेक्ट इंग्लिश नहीं आती है, हर कोई अंग्रेज नहीं होता, हम इंडियंस हैं, हमें हिंदी अच्छी से आती है ना, इतना काफ़ी है। और जो बहुत बड़े इंग्लिश के ज्ञाता है तो हमारे जिज्जी है ना, एम ए इंग्लिश, उसकी अंग्रेजी सुनो जाए कि इधर तुम्हारा कुछ हो ही नहीं सकता। तो बस यही कहना चाहूँगी कि उस बंदे ने बड़ा पेशेंस रखा। उससे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा अगर मैं किसी को पेशेंस वाला मानती हूँ तो उनकी माँ को, सच में इतनी सारी चीज़ें होते हुए भी इस एज में तो उनको खुशी और सुकून चाहिए था, है ना, एक भाई अब था कि आराम से सुकून से खाएं पिएं, बहू घर में होती, लेकिन अभी भी बंदी सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चे के लिए कितना परेशान रहती। विगत दिनों में चोट लगी थी आंटी को, उनके मुंह से क्या निकला था, अगर मुझे कुछ हो जाता तो तेरा क्या होता, अपने बच्चे के लिए। हम्म तो माँ तो माँ ही होती है। खैर हर माँ माँ नहीं होती है, मतलब होती माँ है पर क्राइटेरिया लेवल लेवल हम मैं लेवल कैसे भूल गई यार। हाँ, याद है ना जिज्जी ने कहा था कि मैं हर किसी से बात नहीं करती, हर किसी को रिप्लाई नहीं करती, क्योंकि ना मेरा लेवल कुछ अलग है, है ना। तो भाई अपने अपने लेवल होते हैं, कोई समझाता है। Ankush ने ये भी बात बताई थी हमें प्रीवियस वाले वीडियो में कि आज भी उनकी माँ यही बोलती है कि तू अपने बारे में सोच, अपनी ज़िंदगी के बारे में सोच। मतलब ये सोचो आंटी जी के बारे में इतनी बातें बुलवाने के बावजूद, इतना गाली गलौज, इतना ज़्यादा उन्हें चरित्र के लांछन लगाए गए हैं उनके फरिश्तों, वही भाई जो जिज्जी को सपोर्ट करने वाले फरिश्ते हैं, जिनकी भाषा इतनी बेकार है कि का ही बोलें। मतलब नॉर्मल भाषा उनके लिए गाली होती है और गाली वाली उनकी लैंग्वेज डेली भाषा होती है। तो उनके द्वारा आंटी जी को इतना सब कुछ बोला गया, उसके बावजूद भी वो बंदी आज तक बोलती है कि तुमको अपनी ज़िंदगी में बढ़ना है, तुम बिल्कुल बढ़ो, हमें कोई समस्या नहीं। लेकिन कहते हैं ना कि इंसान जब तक बर्दाश्त करता रहता करता रहता, जब एक बार पत्थर बन जाता है। हालांकि कुछ लोग बोल रहे हैं हम स्पिरिचुअल हो गए हैं, अध्यात्म से जुड़ गए हैं, भक्ति भावना में लीन हो गए हैं, और उसके बाद इतनी खूंखार हो गई हैं, हैं? ऐसा कोई करता है? आध्यात्म से जुड़ा बंदा ऐसी हरकतें करता है, जिस प्रकार से भड़ास निकाली है जिज्जी, यही इनकी असलियत है। ये कितना भी भक्ति भावना पे चल जाएं, श्रीमन नारायण नारायण हरे हरे, कितना भी घर में गाना बजा लें सुबह सुबह टीवी पे, सिर्फ वो दिखावा के लिए। कुछ लोग होते नहीं कि दिखावा में बिलीव करते हैं कि हाँ हम दिखाएंगे कि हम ऐसे हैं, वो एक परफॉर्मेंस देते हैं, जैसे तमाम सीरियल में परफॉर्मेंस देते हैं, मूवीज़ में देते हैं, सीरीज़ में देते हैं, एक करेक्टर निभाते हैं। तो ये लोग रियल लाइफ में भी करेक्टर निभाते हैं, समय समय पे अपने करेक्टर बदलते रहते हैं। कभी ये दुखियारी बन जाती हैं तो मैं दुखी हूँ, मुझे कोई भी पहले, अभी कुछ दिन पहले, कुछ महीनों तक पहले मुझे कोई चमकीले रंग अच्छे नहीं लगते हैं। मुझे जब परेतिन का कहाँ गई थी हमारी दीदी बग्गे के एंगेजमेंट में, तब दीदू दीदू को हमारे कलर से नफरत हो गई थी। हमको ऐसे कलर अच्छे लगते हैं, वैसे साइलेंट कलर से बहुत ज़्यादा प्यार हो गया था। हुँ? उस टाइम एक अलग ही भूमिका में थी, एक अलग ही करेक्टर में थी। और उसके बाद फिर इतने करेक्टर बदले हैं भाई साहब कि इतने दिन में तो मैं हमेशा कहती हूँ कि इन लोगों ने, खासकर छुटकन्नी जिज्जी ने गिरगिटों को, गिरगिटान को फेल कर दिया है। वो लोग भी ऋतुओं के अनुसार अपने रंग बदलते हैं, लेकिन ये हमारी जिज्जियाँ बड़ी तो बदलती ही हैं, उनको अपनी दुकान चलानी होती है, तो उसमें देखो इसमें बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है बग्गे का भी और छोटी जिज्जी की बड़ी बहन का, है ना, क्योंकि उनकी दुकान में कोई जा नहीं रहा। हमारे जिज्जी यहाँ चटकीला मटकीला <laughs> एकदम चटपटा मसालेदार कंटेंट बेच रही है, और उनकी हमारी जिज्जी की दुकान पे एकदम भाई साहब दस हज़ार कल के वीडियो का नहीं हुआ है, समझ जाओ, साढ़े लगभग साढ़े पाँच के ऊपर नहीं, अब तो छः लाख के ऊपर सब्सक्राइबर हो चुके हैं बड़ी दीदी के। हम्म, तो ये हाल है। फ़िलहाल हम अपनी दीदी पे ही रहते हैं। इतना सब कुछ होने के बावजूद, है ना, आज भी आपकी सास <laughs> जो कि आपके लिए सास तो है नहीं, खैर आपने हमेशा नफ़रत की भावना से ही देखा है, तो वो बंदी आज भी आपको ये करती है कि भाई चलो ठीक है, अगर तुम दोनों अपना करना चाहो ज़िंदगी में आगे बढ़ो, हमको कोई समस्या नहीं है। लेकिन इन लोगों की सोच देखो, आज भी जलन की भावना है, इतना ज़्यादा भरी पड़ी है, इतना ज़्यादा यहाँ तक। हुँ? तो क्लियर हो चुका है, बंदे ने एकदम स्पष्ट तरीके से बोल दिया है कि भाई अब तुमको टाटा बाय बाय कह चुका हूँ मैं, और अब मैंने अपना रास्ता बदल लिया है, अब मुझे तुम्हारी तरफ आना ही नहीं है। क्योंकि एक चीज़ उसने बहुत सही बोली थी Ankush ने, ये जो चीज़ बोली थी कि अगर मुझे पता है, है ना, मुझे पता है I am married, अभी तक मुझे पता था, हम्म, लेकिन जब मैंने डिसाइड कर लिया है कि ये गलत तब होता जब मुझे तुम्हारे साथ दोबारा आना होता, उसके बाद भी मैं एक रिलेशनशिप में बढ़िया चोरी छुपे घुस जा रहा हूँ, फिर जब ऐसा कुछ होगा तो मैं तुम्हारे साथ भी आ जाऊँगा। लेकिन जब मुझे पता है कि कुछ भी हो पर मुझे अब तुम्हारे साथ जाना ही नहीं है, मतलब माइंड मेकअप हो चुका है, डिसीजन लिया जा चुका है, तो मुझे भी नहीं लगता कि भाई वो कोई गलत है। और गलत तो तब भी नहीं था जब आप तीन साल कहाँ थी, यहाँ एक दो तीन महीना अगर कोई लड़ाई झगड़ा करके अपने मायके में बैठता है तो कई बार कोई कितना भी कहे कि हम बहुत ट्रस्ट करते हैं, मन में सवाल आता है कि भाई कहीं ऐसा वैसा कुछ ना चक्कर हो जावे, हमें मुद्दा सुलटा लेना चाहिए। और घर के बड़े बुजुर्ग भी बोलते हैं, यहाँ के बड़े बुजुर्ग को उनको स्टेटस वाला सेल्फी वाला फ़ोटो खिंचाने से वीडियो बनाने से फुर्सत नहीं मिलती है, हैं वो क्या बोलेंगे कि बेटा देख बहुत ज़्यादा बात बढ़ रही है, हुँ? भाई वो खुद अपनी बेटी को पंद्रह बीस मिनट से ज़्यादा बैठने नहीं देते थे कोर्ट कचहरी जहाँ पर भी ये मिलते थे, तो ये लोग सुलटाएंगे का मैटर का। ये लोग घर बसवाना चाहते थे, अगर चाहते थे तो पहली बात तो इन लोगों को खुद ही अटेम्प्ट करने चाहिए थे Ankush के घर जाके, कुछ इनके घर के जो भी नामी गिरामी बुजुर्ग हैं, नोना जा, जादू टोना, इनको ले जाते, क्योंकि उनको हर चीज़ में आगे उन्हीं को किया जाता है, है ना, तो उनको ले जाते, कुछ ऐसा करते, लेकिन नहीं, हमेशा तो लताड़ा गया। और सुबह सुबह एक चीज़ मैंने पढ़ी थी, एक कमेंट था Ankush का, जो कि मैं स्क्रीनशॉट भी उसका लगाऊंगी, आप थंबनेल पे देख लीजिएगा।
अब उस चीज़ को उसने बोला नहीं था, है ना, कहीं पर भी नहीं बोला था। दस जून की सच्चाई, बिलासपुर कोर्ट परिसर, धक्का मुक्की क्या क्या नहीं हुआ उसके साथ, उसने अपने शब्दों में लिख दिया। अभी तक बोला जा रहा था ना झूठी हैं, अफवाहें, इधर उधर जो बातें हो रही हैं, उसने अपने मुंह से कबूला है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें नहीं बोल रहा होगा जिसकी वजह से आज भी वो आपके बारे में सोचता है कि भाई अगर तुम प्रूफ के साथ आओगे, चरित्र के बारे में और ज़्यादा चरित्र हनन करोगे तो मेरे पास भी प्रूफ हैं, बहुत सारे प्रूफ हैं और वो प्रूफ के साथ मैं आऊँगा। आज वो कह रहा है, लेकिन मुझे पता है कि एक हद जब ये क्रॉस कर जाए तो भले लेके आए, अदरवाइज आज भी उसको पता है कि यार कुछ भी हो पर ये मेरे बच्चे की माँ तो हमेशा रहेगी, मैं ज़िंदगी में आगे भी बढ़ जाऊँ तो भी। और शादी का तो देखो आज नहीं तो कल, अगर उसको करना है तो करेगा, लेकिन अभी ये भी नहीं क्लियर है कि मैडम जी से फुर्सत कब मिलेगी, क्योंकि हमारी जिज्जी के पास बहुत सारे वकील हैं, इतने बड़े बड़े पढ़े लिखे वकील हैं कि का ही बताएं, उनका लेवल बहुत हाई स्टैंडर्ड है। मतलब वो अभी तक इनका केस क्यों इतना उलझा हुआ है, क्यों इतना चलते जा रहा है। पीएचडी धारक लोग जब वकील बन जाते हैं तो बिल्कुल ऐसे काम करते हैं, है ना। अब आपकी ज़िंदगी में भी कुछ ऐसे पढ़े लिखे <laughs> डॉक्टर उपाधि प्राप्त करे लोग, है ना, तो भाई साहब वो वकील होते हैं और ज्ञान भी देते हैं, अपनी ज़िंदगानी को बहुत अच्छे से चलाते हैं। लेकिन कुछ मंदबुद्धि होते हैं, मतलब होते तो बहुत शातिर हैं, लेकिन दूसरों के लिए अपने जो खून के रिश्ते और जो दीदी के पति के रिश्ते होते हैं उनको आंख बंद करके भरोसा करते हैं बिल्कुल कि भाई ये हमारे भले हैं, ये हमारे सगे हैं। बाकी जिनसे शादी हुई थी, हम्म, जिन पे मैंने डिसीजन लिया था, शादी किया था अपनी पसंद से, वो बुरे हैं भाई साहब, बिल्कुल ज़्यादा बुरे हैं। जिस घर में गए, जिन जिन महिला ने मुझे एक्सेप्ट नहीं किया था, जिनकी पसंद की भी नहीं थी, उसके बावजूद उन महिला ने हमारे लिए इतना सब कुछ किया, वो सब भूल गए। बस क्रेडिट कहा दी है विगत दिनों में आंटी जी के लिए, अपनी कागजी सास के लिए क्रेडिट दी है कि हाँ हमने उनकी चना, काले चना की रेसिपी सीखी है और मुझे बोलने में कोई भी उसमें वो नहीं है, मैंने सीखी है तो सीखी है, टू बी वेरी फ्रैंक मैंने सीखी है, मैं ऐसा नहीं कि मैंने कुछ सीखा है तो मैं क्रेडिट नहीं दूंगी। लेकिन बाकी चीज़ें जो जीजी के लिए करी हैं आंटी जी ने, कभी भी जीजी ने क्रेडिट नहीं दिया। हुँ? बोलती थी ज़रूरी नहीं है कि हम उस वाले रिलेशनशिप में नहीं हूँ तो मैं ना बोलूँ, कुछ अच्छी चीज़ों को तो मैं अच्छा ही कहूँगी, बस काले चने की जो सब्जी वही अच्छी थी और तुम्हारी ज़िंदगी में आंटी जी ने कोई सहयोग करवा नहीं करा, कुछ तुमने अच्छा बोलवा नहीं करा। वाह जीजी वाह। तो मोटा मोटा आप सब देख लो, यही है इनकी सच्चाई। और आज तो विद प्रूफ आई है। हाँ, आठ बजे या सात बजे फिर से शायद जीजी का प्रीमियर लगा था और उसमें भी कुछ अब लेके आएंगे अपनी अपनी साइड की कहानी। उस कहानी में क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो वक्त ही बताएगा, पर बात ये सही है कि भाई वो जो कहानी आएगी दर्शकों, उससे बहुत कुछ निर्धारित करता। वैसे जिज्जी बहुत छीछा लेदर करवा चुकी हो, काहे पड़ी हो, हम्म?
वैसे बीच बीच में जब Ankush कहानी बता रहे थे सारी स्टेप बाय स्टेप, तो कोई जान पहचान का बहुत सारे तथ्य लेके गया था Ankush के पास कि देख लो भैया ऐसी ऐसी कहानी है। उसके बावजूद भी बंदा अड़ा रहा सेक्शन नाइन पे कि नहीं जी जो चीज़ें थी थी अभी मुझे घर बसाना है। लेकिन तब तो भाई हमने पंजाबी वाली भी वो डेट वाली भी कहानी पूरी देखी, कागज़ पत्थर भी देखे कि किस प्रकार से किस प्रकार से वो सारी चीज़ें हमने देखी। वहाँ पे जिज्जी ने साफ साफ लिखा कि ना जी ना, मुझे तो इनके नाल नहीं जाना, मुझे ब्याह नहीं अपना अब आगे प्रोसीड करना, कंटिन्यू <laughs> नहीं करना है, इसको टाटा बाय बाय करना, मुझे तलाक लेना है, मुझे घर बसाना नहीं है। लगातार बार बार जब अभी तक तो जिज्जी को यही लग रहा था कि शर्तें ही मान जाए तो हमें क्यों करना है ना, तो हम शर्तों के अनुसार चलेंगे। लेकिन जब जिज्जी को लगा कि नहीं भाई ये तो हाथ से निकल गया बंदा, हम्म, अभी तक ये इतने सालों से पता नहीं क्या सोच के बैठी थी कि बंदा मतलब एक ना एक दिन तो थक हार के मेरे पास आ ही जाएगा, मतलब पता नहीं अपने आप को क्या समझ रही थी। लेकिन जब उनको लगा कि नहीं बंदे की लाइफ में तो ऐसा ऐसा सीन सेट हो चुका है, बंदा तो बहुत <laughs> आगे बढ़ चुका है, अब उसको घुटन नहीं होती, एसी पास में है, तब जिज्जी के अंता चक्षु खुले। और वो अंता चक्षु भी नहीं है, वो बदले की भावना है। वो गाना सुना ना, ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, तो जिज्जी का यहाँ प्यार नहीं है, जिज्जी का ठुक ठुकरा के जिज्जी का ईगो, मेरा इंतकाम तू देखेगा, हम्म बदलापुर वाली दीदी। तो वहाँ पे देखिए इनकी लैंग्वेज से पूरा पूरा समझ में आता है कि सिर्फ और सिर्फ बदला लेना चाहती है Ankush agnihotri से। इसके अलावा कतई कुछ दीदी के ना दिल में है, ना जिगर में है, ना किडनी में है। एक एक चीज Ankush agnihotri ने बताई है, शादी के बाद से लेके जितनी बार तुमने नौटंकी ड्रामे करे, इन वाली चीज़ों में तो अभी कम बताया है उसने। रिप्लाई वाली सीरीज में अगर आप में से कोई भी नया है तो इनके प्रीवियस वाली दिवाली के आसपास एक साल पहले या डेढ़ साल दो साल पहले, ये वाली दिवाली छोड़ के जो पुरानी दिवाली मतलब दो साल आप पीछे जाइएगा तब देखिएगा, वहाँ रिप्लाई सीरीज में स्टेप बाय स्टेप तक बताया गया, एक एक चीज़ बताया गया कि कभी कोई ग्राम प्रधान या फिर कोई सरपंच जी के माध्यम से भी गए। और एक बार जब अंदर घर गए थे तो भाई हमारे जिज्जी तो बताओ हाथा पाई पे आ जाती है एकदम, भाई साहब आयरन लेडी बन जाती है। सुना है कि भाई तुम कॉलर वॉलर भी नोच लेती हो, चढ़ लेती हो। पति परमेश्वर से इतना प्यार कैसे बर्दाश्त करेगा? आपने सिंदूर की <laughs> इस प्रकार से इज्जत बढ़ाई है दीदी, कॉलर पकड़ के, ओहो मतलब धाकड़ है धाकड़ है, देखो कैसी धाकड़ है, हम्म वो बनना चाह रही हूँ।
इतने सारे आपके रंग यहाँ पर दिख चुके हैं भांति भांति के। देखिए हम लोग तो <laughs> जब से देखते आए एक एक चीज़ आपकी जानते, जो नए सब्सक्राइबर्स थे उनके लिए आज Ankush ने बहुत आसान कर दिया चीज़ें समझने के लिए, है ना। और जो पंजाबी वाली वो रिपोर्ट थी, लोकल पुलिस की थी, है ना, वहाँ पर भी आज आपने सारी चीज़ें पढ़ ली होंगी, जिनको पंजाबी आती होगी, जिनको नहीं भी आती होगी तो उन्होंने हिंदी में अनुवाद करके भी बता दिया कि इसका क्या मतलब है। हुँ? जो घर बसाने वाले होते हैं, अगर सेल्फ रियलाइजेशन मान लेते हैं एक मिनट के लिए हो भी गया था, तो इस प्रकार की हरकतें नहीं करते हैं जो विगत कई दिनों में आपने करी। शेम ऑन you. मतलब यार पहले नौटंकी ड्रामा देखो, चूड़ी बिंदी सिंदूर मंगलसूत्र, उसके बाद शेम ऑन you. <laughs> ये कौन सा प्यार है? वैसे दर्शकों, इस प्यार को मैं क्या नाम दूं? बदले की भावना, हम्म, या ठुश कि भैया हमको तो मौका मिला है। मतलब जो बंदा आगे पीछे घूम रहा था, मैं घर ले जाना चाहता हूँ, मैं आपको कोर्ट कचहरी के माध्यम से पैसा नहीं देकर मैं अपनी जिम्मेदारी देना पूरी करना चाहता हूँ, बच्चे को भी रखना चाहता हूँ, तुम्हें भी रखना चाहता हूँ। कल तक वो चिल्ला रही थी जिम्मेदारी से पीछे हट रहा है, स्टूडेंट बन के घूम रहा है। अब जिम्मेदारी नहीं है तो अपने आप को स्टूडेंट ही समझोगे ना, ऐसे घूमोगे वैसे घूमोगे। सुन लिया नए ट्रू वालों कि इनकी हकीकत क्या है, वो कब से ले जाना चाह रहा था और गिव अप तो उसने <laughs> 2024 में किया है और नए रास्ते पे भी दो, दो, दो हज़ार चौबीस में ही आगे बढ़ा है। चौबीस में बढ़ा, तेईस में बढ़ा, जो भी बढ़ा बढ़ा, क्योंकि एक हद होती है हर चीज़ की और ज़िंदगी जीने का ना सबको राइट होता है। किसी की अत्याचार से पीड़ित होके जब तुम इंडिपेंडेंट होना चाहती हो तो दूसरे भी बंदे को हक है। सिर्फ आपकी ही चाहते हैं, आप कोई प्रिंसेस नहीं है जो सिर्फ आपकी चाहतों के लिए लोग बलिदान होते रहेंगे। मतलब मम्मी जी की कुछ चाहते नहीं, वो अपनी चाहतें मार रही हैं। Ankush अपना बस ये मैडम नफरत करती रहें, नफरत उनके लिए उनकी फैमिली के लिए फैलवाती रहें, गाली गलौज कराती रहें, लेकिन बाकी सब प्यार निभाएं कि नहीं प्यार की देवी है, हम तो ना बस तुमसे प्यार करेंगे, तुम चाहे तो हमारी बोटी बोटी कटवा दो, हमारे चरित्र के ना इतने इतने चिथड़े उड़वा दो, लेकिन हम तो सिर्फ प्यार करेंगे। कैसी औरत है यार ये, आज तक नहीं समझ में आया। अब ये देखना है कि अभी ये पंचायत जो लेके आएंगी उसमें हेडलाइन का होगा। हेडलाइन तो हमने पढ़ लिया, अंदर लिफाफा में का होगा जी।